दोस्तों, तीन म्यूचुअल फंड हाउसेज ने अभी silver के ईटीएफ और फंड ऑफ फंड निकाला है और अभी ये पहले ही ऐसे तीन silver के ईटीएफ और फंड ऑफ फंड आए हैं जो अभी मार्केट में अवेलेबल आपको होने वाले हैं। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं कि अभी तक गोल्ड का ईटीएफ तो हुआ करता था, silver का ईटीएफ आने में इतनी टाइम क्यों लग गया? तो दोस्तों उसका रीज़न यही है कि सेबी ने अभी अभी दो चार महीने पहले ही silver के ईटीएफ को अप्रूवल दिया है। तो हो सकता है अभी आने वाले टाइम में आप देखेंगे कि और भी काफ़ी सारे जो म्यूचुअल फंड हाउसेज हैं वो silver का ईटीएफ और फंड ऑफ फंड बना सकते हैं। अब दोस्तों एक चीज़ मैं यहाँ पर क्लैरिफाई कर देता हूँ कि ईटीएफ और फंड ऑफ फंड क्या होता है। तो दोस्तों अगर आपके पास एक डीमैट अकाउंट है तो आप डायरेक्टली ईटीएफ के थ्रू इन्वेस्ट कर सकते हैं, और अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है, आप डायरेक्टली म्यूचुअल फंड हाउस से इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप उसी silver के ईटीएफ के फंड ऑफ फंड में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो इसलिए ये दो अलग-अलग यहाँ पर फंड लाए गए हैं। और दोस्तों अगर हम कंपनीज की बात करते हैं जो ये ला रहे हैं तो आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का silver ETF आ रहा है, उसके साथ साथ आदित्य बिरला का आ रहा है और निप्पन इंडिया का आ रहा है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि silver के प्राइसेस कैसे डिराइव होते हैं, उसकी डिमांड कैसे आती है, silver के बारे में थोड़ी बात करेंगे, फिर देखेंगे रिटर्न्स कैसे जनरेट किए silver ने। एंड में दोस्तों मैं आपको इन तीनों फंड्स की एक डिटेल्स बताऊंगा कि कितना इनका nfo का टाइम क्या-क्या है, कब तक आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, मिनिमम कितना अमाउंट आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, और एंड में ये भी मैं बताने वाला हूं कि क्या आपको silver के ईटीएफ में अभी इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। तो आइए दोस्तों देख लेते हैं ये वीडियो।
दोस्तों सबसे पहले अगर ICICI प्रूडेंशियल वाले silver ETF की बात करते हैं तो यहाँ पर ईटीएफ और फंड ऑफ फंड के nfo डेट्स अलग हैं। बाकी जो आदित्य बिरला है और निप्पन इंडिया का ईटीएफ और फंड ऑफ फंड है उनकी nfo पीरियड सेम है, तो मैं पहले इसको आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पर अगर हम nfo पीरियड ईटीएफ की बात करेंगे तो 5 जनवरी से ये ईटीएफ ओपन हो चुका है और 19 जनवरी तक ये ईटीएफ ओपन रहने वाला है। वहीं अगर हम फंड ऑफ फंड की बात करते हैं तो वो 13 जनवरी से 27 जनवरी तक रहने वाला है। अब दोस्तों अगर हम यहाँ पर बात करते हैं कि क्या आपको बेनिफिट्स मिलते हैं अगर आप silver में इन्वेस्ट करते हैं, तो सबसे पहला जो बेनिफिट मिलता है, जो एक पर्पस होता है जिसके लिए लोग कमोडिटी सेक्टर में इन्वेस्ट करते हैं, वो है कि इन्फ्लेशन के अगेंस्ट यहाँ पर हेजिंग आपको देखने को मिलती है। क्योंकि जनरली इकोनॉमी में होता क्या है कि जब इन्फ्लेशन बढ़ती है तो सारी चीज़ों के प्राइसेस बढ़ते हैं, तो उसके साथ साथ कमोडिटीज़ के भी प्राइसेस बढ़ते हैं। तो अगर आपके पास आपके पोर्टफोलियो में एक कमोडिटी होती है जैसे कि गोल्ड, silver, ऐसी कमोडिटीज़ होती है, तो आपको एक हेज मिल जाता है उस इन्फ्लेशन के अगेंस्ट। उस टाइम पे आप इन्फ्लेशन बीटिंग रिटर्न्स जनरेट कर सकते हैं अगर इन्फ्लेशन ज़्यादा बढ़ रही है तो। दूसरी चीज़ आती है दोस्तों डाइवर्सिफिकेशन आपके पोर्टफोलियो को मिलता है। तो आपको अपने पोर्टफोलियो में अलग-अलग एसेट क्लासेस को शामिल करना पड़ता है ताकि आप अपने रिस्क को मैनेज कर सकें। और सबसे अच्छी बात इसकी क्या होती है कि जो ये silver है इसका कोरिलेशन जो इक्विटी से है वो काफ़ी कम है, तो एक बहुत पॉजिटिव बात ये आपके लिए हो सकती है डाइवर्सिफिकेशन के एंगल से। तीसरा, आपको ट्रेडिंग की फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाती है अगर आप ईटीएफ में इन्वेस्ट करते हैं। अगर आप silver को फिजिकल फॉर्म में खरीद के घर में रखते हैं तो वहां पर आप उसको डे टू डे बेसिस पे ट्रेड नहीं कर सकते। तो यहाँ पर ईटीएफ में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपको ट्रेडिंग का एक ऑप्शन मिल जाता है। चौथी चीज़ दोस्तों स्टोर ऑफ वैल्यू। तो फिजिकली अगर आप वहाँ पर किसी भी कमोडिटी को रखते हैं तो वहाँ पर एक रिस्क भी आपका बढ़ जाता है कि आपको वहाँ पर चोरी होने का खतरा होता है, आपको एक अच्छा खासा लॉकर बनवाना पड़ेगा जहाँ पर आप इसको सेव करें। ईटीएफ में इन्वेस्ट करके आपको वो सब तकलीफों से भी नहीं गुजरना पड़ेगा। और पांचवी चीज़ है कि दोस्तों जैसे हम स्टॉक्स में देखते हैं कि अचानक से कोई डाउनग्रेड की रेटिंग आ जाती है और वो स्टॉक गिरने लगता है, वो सब ईटीएफ के silver के साथ नहीं होता है। तो ये भी एक यहाँ पर बेनिफिट है अगर आप कमोडिटीज में इन्वेस्ट करते हैं। तो ये कुछ पॉजिटिव साइड्स है जिसकी वजह से आप कमोडिटीज में इन्वेस्ट करने के बारे में सोचते हैं। अब दोस्तों अगर हम silver की बात करते हैं तो silver में अभी इंडस्ट्रियल डिमांड्स भी काफ़ी ज़्यादा आने लगी है। ग्रीन एनर्जी की मैं आपसे लगातार बात करता आया हूँ कि कैसे ग्रीन एनर्जी आने वाले टाइम में एक अच्छा खासा रिटर्न जनरेट कर सकता है, सेक्टर वाइज बहुत ज़्यादा ग्रो हो सकता है। तो जो ग्रीन एनर्जी के यहाँ पर प्लांट्स बनते हैं, जो सोलर पैनल बनते हैं, वहाँ पर silver का यूज़ होता है। तो यानी कि इंडस्ट्रियल जो इसकी आउटपुट है वो इंक्रीज होने लगी है ग्रीन एनर्जी की वजह से। तो ये एक पॉजिटिव बात आपको silver में मिल जाती है। दूसरा हाई प्रेशर प्रोसेस, जो अलग-अलग इंडस्ट्रीज में हाई प्रेशर और एक्सेस हीट जनरेट करने वाले प्रोसेस होते हैं, जैसे कि सेमीकंडक्टर हो गए, वायरलेस कम्युनिकेशन हो गई, ऑटोमोटिव हो गए, वहां पर आपका silver का यूज किया जाता है। तो ये भी एक यूजेज होता है silver का। उसी तरह दोस्तों फाइव जी टेक्नोलॉजी में भी silver का काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है और इंडक्शन चार्जर्स जो बनाए जाते हैं स्मार्टफोन्स के लिए, वेयरेबल डिवाइसेस के लिए, वहां पर भी silver का यूज किया जाता है। तो silver और गोल्ड में यहाँ पर ये फर्क भी दोस्तों आ जाता है कि जो गोल्ड है उसका अपना कोई इंडस्ट्रियल आउटपुट नहीं है, हालांकि जो silver है वो भी कंपैरेटिवली कम ही यूज किया जाता है, लेकिन फिर भी यूज किया जाता है। अब दोस्तों अगर आप silver में इन्वेस्ट करते हैं तो आपके लिए ये जानना बहुत जरूरी है कि वो कौन से फैक्टर्स होते हैं जो silver के प्राइजेस को इफेक्ट करते हैं। तो सबसे पहले इकोनॉमिक आउटलुक हो गई, तो सबसे बड़ा पार्ट प्ले करती है इकोनॉमिक आउटलुक। दोस्तों जब आपने देखा होगा जब मार्च ट्वेंटी में इक्विटीज बहुत ज्यादा करेक्ट हुई थी तो उस टाइम पे लोग silver, गोल्ड ऐसी सेफर कमोडिटीज में इन्वेस्ट करने की तरफ भागे थे। तो जब इकोनॉमिक आउटलुक थोड़ी अनसर्टन होती है तो यहाँ पर इसके प्राइजेस बढ़ने लगते हैं। और दोस्तों दूसरी चीज जो हमने अभी डिस्कस की थी इंडस्ट्रियल आउटपुट, तो इंडस्ट्री में भी अलग-अलग इंडस्ट्रीज में ये यूज होता है, सेमीकंडक्टर में हमने देखा और अलग-अलग और प्रोसेसेस में अब इसको यूज किया जा रहा है, तो उसकी वजह से भी इसके प्राइसेस डिराइव होते हैं। वहीं सप्लाई एंड डिमांड, ये चीज़ तो हमने हर कमोडिटी में, हर एसेट क्लास में देखी है, सप्लाई और डिमांड का खेल यहाँ पर भी रहता है। तो अगर silver की डिमांड बढ़ जाती है और उसकी सप्लाई कम हो जाती है डिमांड के मुकाबले, तो भी इसके प्राइस बढ़ सकते हैं।
चौथी चीज़ जो मैंने आपको अभी बताई थी इन्फ्लेशन, अगर इन्फ्लेशन बढ़ता है किसी भी देश में तो उसके साथ साथ यहाँ पर आपको देखने को मिलता है कि कमोडिटीज़ की जो वैल्यू है वो इंक्रीज होने लगती है। और दोस्तों इंटरेस्ट रेट भी काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस करते हैं silver की प्राइजेस को, क्योंकि दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया जैसे ही इंटरेस्ट रेट नीचे आता है इन्फ्लेशन बढ़ने लगता है, और जैसे ही इन्फ्लेशन बढ़ने लगता है वैसे वैसे कमोडिटीज़ के प्राइजेस बढ़ने लगते हैं। तो ये एक इंटरलिंक्ड चेन है जिसकी वजह से यहाँ पर इम्पैक्ट आता है silver की वैल्यू पे। तो अगर मैं आपको यहाँ पर समराइज करके बताऊं तो मेजरली आपको देखने को मिलेगा डिमांड सप्लाई के खेल है ये, अगर इन्फ्लेशन बढ़ेगी तो इसका प्राइसेस भी उसके साथ बढ़ेगा। वहीं दोस्तों अगर आप रिटर्न पे बात करते हैं कि पिछले कुछ टाइम में silver ने रिटर्न एक्चुअल में कितनी जनरेट करके दी है, क्योंकि ये चीज़ बहुत मायने रखता है आपको डिसीजन लेने के लिए। तो यहाँ पर दोस्तों आपको देख के थोड़ी यहाँ पर निराशा होगी। 10 सालों में अगर आप पी टू पी रिटर्न्स इसकी देखेंगे तो 1.4% की सिर्फ रिटर्न इसने जनरेट की है। रोलिंग रिटर्न्स अगर आप दोस्तों 10 सालों की देखेंगे तो 6% के आसपास की है। तो बहुत ज़्यादा इंकरेजिंग रिटर्न्स नहीं है अगर आप silver की बात करेंगे। अगर आप नीचे दोस्तों यहाँ पर देखेंगे ईयर ऑन ईयर रिटर्न देखेंगे तो रिसेंटली 2021 में नेगेटिव में इसने रिटर्न दी हुई है। हालांकि 2020 में काफ़ी अच्छे रिटर्न silver ने जनरेट करके दिए, 44% के आसपास की रिटर्न जनरेट की है। 2019 में 21% की, उससे पहले दो साल आप देखेंगे नेगेटिव रिटर्न दिख रही है। तो काफ़ी मिक्स्ड रिटर्न है और ओवरऑल अगर आप 10 सालों में देखते हैं कुछ खास रिटर्न्स नहीं दिख रही है। शॉर्ट टर्म में थोड़ा कंपैरेटिवली शॉर्ट टर्म में देखेंगे, 3 सालों में देखेंगे तो अच्छी रिटर्न्स आपको देखने को मिल रही है, 19% की पी टू पी रिटर्न्स देखने को मिल रही है। अब दोस्तों मैं आपको एक बार ये समझा देता हूं कि ये जो ईटीएफ है silver का, ये वर्क कैसे करता है। तो दोस्तों जब भी आप silver का ईटीएफ खरीदेंगे तो वहां पर जो म्यूचुअल फंड हाउस है, जितना भी अमाउंट का आप silver लेंगे वो उतने अमाउंट का silver खरीद के अपने पास फिजिकल फॉर्म में रखता जाएगा। और जनरली होता क्या है, जो एक यूनिट होती है किसी भी ईटीएफ की वो रिप्रेजेंट करता है एक ग्राम ऑफ silver. तो वो चीज़ आपको यहाँ पर समझनी है, आपको एक बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए यहाँ पर मैं बता रहा हूँ कि कैसे वर्क करता है ईटीएफ की। जो एएमसी है उसके पास फिजिकल फॉर्म में ईटीएफ अवेलेबल रहता है और ऐसे उसका जैसे अगर silver का प्राइस बढ़ेगा तो आपका ईटीएफ का भी प्राइस बढ़ेगा, और जैसे आपका silver का प्राइस गिरेगा आपके जो वैल्यू है ईटीएफ की भी गिरेगी, क्योंकि आप जो एक यूनिट ले रहे हैं वो एक यूनिट आपकी एक ग्राम ऑफ silver की वैल्यू डिराइव कर रही होगी। अब दोस्तों देख लेते हैं कि silver ईटीएफ में इन्वेस्ट करने के कुछ फायदे क्या हैं। तो सबसे पहला एसेट एलोकेशन है। उसके अलावा आप ये देख सकते हैं कि अगर आप फिजिकल फॉर्म में रखते हैं तो उससे बेटर है आप यहाँ पर हैसल फ्री इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे अगर आप यहाँ पर डीमैट फॉर्म में इसको ले लेंगे। पोटेंशियल हेज है ये इन्फ्लेशन के अगेंस्ट। और यहाँ पर एक अच्छी बात क्या है कि आप अगर यहाँ पर खरीदते हैं तो आपको एक गारंटी टाइप मिल रही है कि 99.9% इसकी silver की प्योरिटी रहने वाली है, कोई लॉक इन नहीं है, आप अच्छे आराम से यहाँ पर ट्रेडिंग भी कर सकते हैं। अब आइए दोस्तों मैं इन तीनों जो ईटीएफ आए हैं उनकी आपको डिटेल्स बता देता हूं। तो सबसे पहले अगर ICICI prudential silver ETF की बात करते हैं तो यहाँ पर अगर हम इसके फंड ऑफ फंड की बात कर रहे हैं, nfo पीरियड की बात करें तो जनवरी 13 से 27 जनवरी तक इसका nfo पीरियड रहने वाला है। मिनिमम आप सौ रुपये से भी इस फंड ऑफ फंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं और अगर आप एसआईपी भी कराना चाहते हैं तो सौ रुपये से एसआईपी आपकी बाद में शुरू हो सकती है। डेली, वीकली, फोर्टनाइटली, मंथली हर टाइप की एसआईपी यहाँ पर अवेलेबल है आपके लिए। एग्जिट लोड पे अगर बात करें तो अगर आपने अपना डाला हुआ पैसा पंद्रह दिन के अंदर निकाल लिया तो आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। पंद्रह दिन के बाद अगर आप कुछ भी निकालते हैं तो कोई एग्जिट लोड यहाँ पर आपको नहीं देना होगा। उसी तरह दोस्तों अगर हम Nippon India silver ETF fund of fund की बात करें तो इसका nfo 13 जनवरी से 27 जनवरी तक रहने वाला है। और अगर इसकी भी एग्जिट लोड की बात करते हैं तो एग्जिट लोड इसका भी वही पैटर्न पे है, वन परसेंट एग्जिट लोड लगेगा अगर आप 15 दिन के अंदर अपनी यूनिट्स निकाल लेंगे। 15 दिन के बाद आप कोई भी पैसा निकालते हैं तो कोई एग्जिट लोड नहीं लगेगा। nfo का मिनिमम अमाउंट देखें तो यहाँ पर भी सौ रुपये का मिनिमम अमाउंट है। ग्रोथ प्लान और इनकम कम डिस्ट्रीब्यूशन प्लान यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा। यहाँ पे अगर हम दोस्तों एग्जिट लोड की बात करते हैं तो अगर आपने अपना डाला हुआ पैसा तीस दिन के अंदर निकाल लिया तो आपको पॉइंट फाइव परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। तीस दिन के बाद आप कोई भी पैसा निकालते हैं तो कोई एग्जिट लोड नहीं देना होगा। अब दोस्तों बात आती है, यहाँ पर दो बातें आती हैं। पहला, क्या आपको silver etf में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और दूसरा, करना भी चाहिए तो इन तीनों में से किस कंपनी के ईटीएफ या फंड ऑफ फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए। पहले दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये बहुत ज़्यादा आपको रिटर्न्स जनरेट करने की आपको उम्मीद नहीं रखनी है। इससे एक नॉर्मल पाँच छः परसेंट की रिटर्न आने वाले टाइम में हो सकता है ये जनरेट करे। एक हो सकता है इन्फ्लेशन बीटिंग रिटर्न आपको just about inflation beating return generate करके silver etf दे सकता है। तो अगर आप एक छोटे इन्वेस्टर हैं, अगर आप महीने के पचास साठ हज़ार रुपये ही इन्वेस्ट करते हैं तो मुझे लगता है आपको ऐसे silver ETF, gold ETF को अभी अवॉइड करना चाहिए। वहीं दोस्तों अगर आप ज़्यादा पैसा लगाते हैं, आप लाख दो लाख रुपए महीने का सेव कर रहे हैं, इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो आप दो चार परसेंट का silver etf ले सकते हैं अगर आपको वहां पर एलोकेशन silver में चाहिए। वहीं दूसरी बात आती है इन तीनों में से कौन से फंड हाउस में, तो दोस्तों इन तीनों में से जो सबसे अच्छा फंड हाउस है वो ICICI Prudential mutual fund house है। तो मुझे लगता है कि आप इन तीनों में से अगर कोई चॉइस आपको लेनी है तो आप वो ले सकते हैं। हालांकि अभी इन्होंने एक्सपेंस रेशो अपनी बताई नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि लगभग इन तीनों की एक्सपेंस रेशो सेम ही आने वाले टाइम में रहने वाली है। तो आप वेट भी कर सकते हैं दो तीन महीने का, एक बार इनकी एक्सपेंस रेशो आ जाए उसके बाद आप कोशिश करिए किसी भी फंड में इन्वेस्ट करने का। और दोस्तों अगर आप ईटीएफ में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो डीमैट अकाउंट के थ्रू ही आप इन्वेस्ट कर सकते हैं और लिंक आपको डीमैट अकाउंट का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो, हेल्पफुल लगी हो तो इसको लाइक और शेयर जरूर कर दें। धन्यवाद।